उस differential equation के लिए जिसके दोनों roots equal है and real है ठीक है तो माल लीजे आपके पास एक differential equation रिया हुआ है d square minus 2d plus 1 and y equals to e raise to power x sin x हम लोग सिर्फ complementary function की बात कर रहे हैं तो right part को हम लोग अभी consider नहीं करेंगे क्योंकि complementary function सिर्फ left part से ही calculate किया जाता है तो say d square minus 2d plus 1 y equals to 0 suppose okay now हमने आपको जब rules हम लोग discuss कर रहे थे complementary function calculate करने के लिए तो आपको बताया था कि हम लोग को क्या करना होता है d square को हम लोग m square से substitute करेंगे and d को हम लोग substitute करेंगे m से correct तो इस तरह से हमें एक auxiliary equation मिल जाएगा हमारे differential equation का तो जब हम इसको substitute करेंगे तो हमें auxiliary equation किस तरह से मिलेगा चलिए वो भी दिख लेते हैं m square minus 2m plus 1 equals to 0 अब इस equation को हम लोग क्या करते हैं फैक्टराइज और फैक्टराइज करके इसके root sign out करते हैं तो इसको factorize कर लेते हैं ठीक है दोस्तों जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कि यहां हमारे equation के दो roots हैं 1 and 1 ठीक है दोनों roots हमारे equal हैं अभी हमें क्या करना है हमें इन roots के अदार पर अपना जो complimentary function है उसे लिखना है तो वेन आवर रूट्स ओफ डिफरेंशल equation are equal our complimentary function is complimentary function means cf cf is c1 plus c2 x in the bracket e raise to power a x where a is the root यहां a हमारा root होता है तो हम लोग क्या करने वाले है c1 plus c2 x और हमारा root क्या है equal to 1 है root हमारे 1 है तो हम लोग e raise to power 1.x लेखिंगे इसको या हम इसे simply बोल सकते हैं c1 plus c2 x e raise to power x ठीक है दोस्तों यही होगा हमारे equation का complimentary function दोस्तों वीडियो आपको कैसी रगी आप हमें comment box में comment करके जरूर बता है जल्दी मुलाकात होगी आपसे एक नई वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार